हेलो एवरीवन, आज हम जानेंगे कि आप IIM Jammu से कैसे PhD में एडमिशन ले सकते हैं। तो अ, सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन-कौन से बच्चे एलिजिबल होंगे, कौन-कौन से एग्जाम देने पड़ते हैं, क्या एज लिमिट का क्राइटेरिया होता है, क्या स्टाइपेंड मिलता है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा अ, अगर जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनका उनके लिए एडमिशन का क्या क्राइटेरिया होता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का। तो इसमें बैचलर्स और मास्टर्स, बैचलर्स या मास दोनों और मास्टर्स दोनों में 60% मार्क्स होने चाहिए। इसमें वो वाले कोर्सेज भी इंक्लूडेड हैं जिसमें जो 5 ईयर का इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, जिसमें बैचलर्स और मास्टर्स दोनों होता है, 5 साल का इंटीग्रेटेड कोर्स, वो भी इंक्लूडेड है, उसमें भी 60% मार्क्स होने चाहिए। इसके अलावा एनईपी के तहत जो 4 ईयर का बैचलर डिग्री कोर्स सरकार लेकर आई है, उसमें बैचलर्स में 6.5 CGPA होना चाहिए। तो 10+2+4 जो एनईपी के तहत लेकर आई है उसमें 6.5 CGPA होना चाहिए। इसके अलावा कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं जैसे कि CA, CS और CWA, उसमें 50% मार्क्स का क्राइटेरिया है। CA, chartered accountancy, company secretariat and CWA, इसमें 50% मार्क्स का क्राइटेरिया होता है। अब इसके अलावा कुछ एज लिमिट का क्राइटेरिया भी रखा है IIM Jammu में। वो क्या है, एज लिमिट 40 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा कुछ और चीजें भी हैं, जैसे कि IIM Jammu में PhD में एडमिशन लेने के लिए कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं जो कि कैंडिडेट को देने पड़ते हैं। वो कौन-कौन से एंट्रेंस एग्जाम होते हैं? कैट, जीमैट, GRE या फिर गेट या JRF। आप इसमें ध्यान दें कि कल परसों ही नोटिफिकेशन आया है जिसके तहत इस JRF को कैटेगरी 1 में डाला है। तो अब, अब ये भी आप देख सकते हैं कि नेट की कोई बात यहाँ पे नहीं हुई है, तो नेट का कोई सिग्निफिकेंस यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर ये कुछ 4-5 एंट्रेंस एग्जाम्स हैं जो कैंडिडेट को देने हैं, जिससे कि वो एलिजिबल हो जाएगा डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए IIM Jammu में PhD के एडमिशन के लिए।
अब ये जो है इनमें से कोई एक एंट्रेंस एग्जाम बच्चा देगा और ये इसका स्कोर जो है सिर्फ तीन साल तक ही वैलिड होता है एडमिशन के लिए। मतलब कि जब से स्कोर आया है तब से लेकर के तीन साल तक के बीच में एडमिशन लेना होगा PhD में IIM Jammu में। अब कोई ऐसा बच्चा, कोई ऐसे बच्चे भी होते हैं जो, जो ये एंट्रेंस एग्जाम उन्होंने नहीं दिया होता, लेकिन फिर भी वो एलिजिबल होते हैं IIM Jammu में एडमिशन के लिए। वो कौन से बच्चे होते हैं? वो वो वाले बच्चे होते हैं जिन्होंने एमबीए किया होता है किसी भी आईआईएम से, तो वो बच्चे डायरेक्टली इंटरव्यू में बैठ सकते हैं विदाउट एनी एंट्रेंस। ठीक है, तो ये वाली बात हो गई कि एमबीए वाले बच्चे भी यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। अब यहाँ पे हमने eligibility क्राइटेरिया की बात कर ली कि या तो आपका कोई एंट्रेंस होना चाहिए, कैट, जीमैट या फिर जीआरई, गेट, जेआरएफ, इनमें से कोई एक एंट्रेंस, या फिर आपका एमबीए होना चाहिए किसी भी आईआईएम से। तो अब आप ये ये जो सारे बच्चे जो कि डायरेक्ट इंटरव्यू में बैठते हैं, इंटरव्यू क्वालिफाई होने के बाद क्या होता है, कुछ एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है इंस्टीट्यूट की तरफ से। अब उस मेरिट लिस्ट में बहुत सारे क्राइटेरियाज होते हैं, आपका एकेडमिक बैकग्राउंड, आपके कितने मार्क्स हैं, आपके इंटरव्यू में कैसी परफॉर्मेंस है और आपका वर्क एक्सपीरियंस क्या है। तो अब इसमें आ, कुछ आ, इसमें उन्होंने वेटेज लिखी हुई है वेबसाइट के ऊपर, तो वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि वो क्या है। तो पर्सनल इंटरव्यू का जो वेटेज है वो है फिफ्टी परसेंट। इसके अलावा आपका वर्क एक्सपीरियंस का कुछ एक परसेंटेज होता है, वो है फिफ्टीन परसेंट। और इसके अलावा बैचलर्स का टेन परसेंट, पोस्ट ग्रेजुएशन का फाइव परसेंट, टेंथ में आपके कितने मार्क्स आए हैं उसका टेन परसेंट और ट्वेल्थ में कितने मार्क्स हैं उसका टेन परसेंट। तो ये तो हो गई कि आपका मेरिट बना और जिसके सबसे ज्यादा मार्क्स होंगे उसको एडमिशन मिल जाएगा PhD में IIM Jammu में। तो ये वाली बात हो गई कि जो बच्चे जिन्होंने एंट्रेंस दिया है या फिर जिन्होंने एमबीए किया है आईआईएम से, ये वो वाली कैटेगरी हो गई। अब एक दूसरी कैटेगरी होती है कि अगर किसी को वर्क एक्सपीरियंस है, जो वर्किंग प्रोफेशनल्स होते हैं वो कैसे इस प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन में कैसे वो एडमिशन ले पाएंगे। तो वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए क्राइटेरिया होता है कि उनको तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। और एक ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है, जैसे कि फर्स्ट कैटेगरी में एज लिमिट थी 40 इयर्स, यहाँ पर एज लिमिट का किसी तरह का कोई क्राइटेरिया नहीं है। There is no age limit for working professionals to get admission in IIM Jammu for the PhD course. तो ये एक फर्क है इन दोनों में, बाकी चीजें सेम रहती हैं। और इसके अलावा एक और चीज है, वो वर्किंग प्रोफेशनल जिसने ना तो कैट दिया है, ना तो जीमैट दिया है, ना जीआरई दिया है, ना गेट दिया है, ना ही JRF दिया है, लेकिन वो फिर भी, ना ही वो एमबीए उसने किया है किसी भी आईआईएम से, लेकिन वो तब भी एडमिशन ले सकता है IIM Jammu में। वो कैसे? एक यूनिवर्सिटी, एक इंस्टीट्यूट का एक एंट्रेंस एग्जाम होता है जिसको हम बोलते हैं I I M J R A T. ये वाला एग्जाम क्वालिफाई करना है, तब ये क्या किस चीज के लिए एलिजिबल हो जाएगा, इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाएगा। ये वर्किंग प्रोफेशनल जिसको मिनिमम 3 साल का एक्सपीरियंस है, उसने ये एंट्रेंस दिया, अब वो इंटरव्यू में डायरेक्ट अपीयर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि जब हम वहाँ IIM Jammu से हम PhD कर रहे होते हैं तो कुछ स्टाइपेंड का भी प्रोविजन है जो कि इंस्टीट्यूट देती है। वो कितना स्टाइपेंड होता है? स्टाइपेंड होता है 45,000 पर मंथ। अब इस स्टाइपेंड के साथ साथ कुछ और चीजें भी, कुछ और अमाउंट भी देता है इंस्टीट्यूट। वो है कुछ कंटिजेंसी अलाउंसेस होते हैं, कुछ लैपटॉप लेने के लिए या नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस को अटेंड करने के लिए भी कुछ पैसा इंस्टीट्यूट आपको देता है। तो ये दो कैटेगरीज हो गई एक तरीके से कि वो वाले बच्चे जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, कैट, जीमैट ये सारे, या फिर किसी ने एमबीए, किसी ने एंट्रेंस नहीं दिया, किसी ने एमबीए किया है आईआईएम से, वो वाले लोग, और वर्किंग प्रोफेशनल वाले लोग। तो सब के लिए कुछ कुछ eligibility क्राइटेरिया है जिसको फुलफिल करके आप IIM Jammu में एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है इसमें तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.